नमस्कार। सो ये सीरीज़ आप जरूर अटेंड करें, कोई भी वीडियो मिस ना करें। जो ये कंसेप्चुअल सीरीज़ आपका चल रहा है मेंस के लिए और बीएसएससी के लिए। देखिए, आपने ट्रांसफार्मर हर जगह देखा होगा। पहला जब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो ट्रांसफार्मर है वो आखिर वो किस सिद्धांत पे काम करता है। तो जो ट्रांसफार्मर है आपको याद रखना है, ठीक है, वो जो काम करता है वो काम करता है आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस पे काम करता है, पारस्परिक प्रेरण पे काम करता है। दूसरा जो आपको क्वेश्चन यहाँ फंसाएगा, पहला तो म्यूचुअल इंडक्टेंस इसका प्रिंसिपल है जिसपे ये काम करता है। दूसरा आपको जो इसका रियल काम क्या होता है, तो याद रखिएगा इसका जो रियल काम होता है वो वोल्टेज से रिलेटेड होता है। ये वोल्टेज को अप डाउन करता है, इसका करंट से कोई भी रिलेशन नहीं है, ना ही ये करंट को चेंज करता है और ना ही आपका ये फ्रीक्वेंसी को चेंज करता है। फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहता है और इंडिया में जो फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज होता है। ये भी चीज़ आपको याद रखना है। तो ये क्या करता है, वोल्टेज को अप डाउन करता है, ठीक है, आपको याद रखना है। जैसे कि अगर स्टेशन से 33 के बी आ रहा है तो यहाँ जो है ये क्या करेगा, उस चीज़ को और डाउन करेगा और डाउन करते करते आपको क्या करेगा, घर का जो वोल्टेज है वो 220 में आप तक पहुंचाएगा। तो पहला म्यूचुअल इंडक्टेंस पे काम करता है, दूसरा ये वोल्टेज को अप डाउन करता है, तीसरा ना ही ये करंट को चेंज करता है और ना ही ये फ्रीक्वेंसी को चेंज करता है। और वन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये हमेशा एसी करंट में काम करता है, डीसी पे काम नहीं करता है। क्योंकि डीसी में क्या होता है कि आपका म्यूचुअल जो होता है इंडक्टेंस वो प्रोड्यूस ही नहीं होगा। तो ये कंसेप्ट याद रखिएगा। नीचे कमेंट कीजिएगा कि ट्रांसफार्मर का डिस्कवर किसने किया था। जय हिंद।